Faiza hassan जो हमें नज़र आ रही थी nand drama serial में gauher का किरदार अदा करते हुए, वो हमें आज से nand में नहीं दिखाई देंगी। जी हाँ, Faiza hassan ने nand drama छोड़ दिया है, nand को क्विट कर दिया है। क्यों किया है Faiza hassan ने nand ड्रामे को क्विट? उन्होंने अपने एक वेबसाइट को इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने बताया है कि उन्हें nand क्यों छोड़ना पड़ा। आपको बताएंगे इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल नोटिफिकेशन को लाजमी ऑन कर दें ताकि चैनल पर हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आपको पता ही होगा कि हमें nand ड्रामे में नए जो gauher है, नई gauher के किरदार में Javeriasud नज़र आने वाली हैं। लोगों को जब ये पता चला कि Javeriasud nand ड्रामे में हमें gauher के किरदार में नज़र आएंगी तो nand drama जो है वो काफ़ी ज़्यादा ट्रोल हुआ। लोगों ने बहुत बुरे बुरे कमेंट्स भी किए। किसी ने ये कहा कि ये nand drama जो है वो स्टार प्लस का वर्जन है, स्टार प्लस के ड्रामों की तरह हो रहा है। तो किसी ने कहा कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली बार एक ऐसा ड्रामा आया है जिसमें जो है वो इंडियन ड्रामे को फॉलो किया गया है। जैसे कि हमें दिखाया भी गया था कि उनकी यादाश्त चली जाती है और उनकी सर्जरी होती है, तो ये सब बेसिकली इंडियन ड्रामों में होता है, स्टार प्लस के ड्रामों में होता है। तो nand ड्रामे को काफ़ी ज़्यादा ट्रोल भी किया गया। लोगों ने ये तक कहा कि अब इस ड्रामे को बंद कर दिया जाए, हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है ये ड्रामा देखने में। जबकि अगर बात की जाए Javeriasud की, तो जब उनकी nand के सेट से पिक्चर जो है वो वायरल हुई तो लोगों ने उन्हें भी ट्रोल किया, लेकिन Javeriasud तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है इस ड्रामे में आने के लिए। उनका कहना यह है कि मैं 20 सालों बाद वापसी करी हूँ, तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ एक्टिंग करने के लिए। Javeriasud ने भी एक इंटरव्यू दिया है, आपको दिखाते हैं क्या कहा है Javeriasud ने। Javeria ने कहा, बहुत बार ऐसा होता है ज़िंदगी के ज़िंदगी में कि आदमी बहुत सारी चीज़ें करता है और फिर उन्हें छोड़ देता है। बहुत सालों तक मैंने एक्टिंग को छोड़े रखा और मैंने किसी भी प्रोडक्शन हाउस के साथ काम नहीं किया। मैंने सिर्फ अपने प्रोडक्शन हाउस के साथ काम किया जो है जो कि है J S production. Last time I worked for Humayun Saeed production in drama serial Ana, and now after 20 years I am doing drama of Fahad Mustafa's production that is Big Bang. तो ये तो हुई Javeriasud की बात। अब आपको दिखाते हैं कि Faiza hassan ने क्या कहा है nand ड्रामे को छोड़ने के बारे में। Faiza hassan से जब इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने एक वेबसाइट को इंटरव्यू देते हुए कहा, Creativity dies when political correctness is prioritized, Faiza hassan. तो उनका कहना, उन्होंने एक बहुत बड़ा रिटर्न इंटरव्यू दिया, आपको दिखाते हैं वो पूरा इंटरव्यू कि Faiza ने क्या बातें की हैं उस इंटरव्यू के अंदर। तो ये एक बहुत लंबा इंटरव्यू है जिसमें Faiza ने सबसे पहले तो कहा है कि वो बहुत लकी हैं कि उन्हें nand का जो है वो किरदार मिला, gauher का किरदार मिला। ये कैरेक्टर उनके लिए बहुत फुलफिलिंग रहा एज एन एक्टर और बहुत चैलेंजिंग रहा। उन्होंने बड़े बड़े चैलेंज चैलेंजेस किए हैं लाइफ में और ये उनके ये भी उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था करना और वो बहुत खुश हैं कि कैरेक्टर लोगों को पसंद आया। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि yes I left Nand because of my personal reasons और स्क्रिप्ट डिज़ायर्स। उन्होंने कहा कि मेरी अपनी कुछ पर्सनल रीजंस हैं और स्क्रिप्ट की कुछ इस तरह डिमांड थी जिसकी वजह से मुझे nand को छोड़ना पड़ा और Javeriasud को रिप्लेस कर दिया गया एज नई gauher। क्या है कहना आपको इस वीडियो के बारे में, हमें अपने कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। क्या आप भी चाहते हैं कि Faiza hassan nand में वापस आएं gauher के किरदार में, या फिर आप एक्साइटेड हैं Javeriasud को देखने के लिए? कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you for watching the video.